प्रजापती समाज के बुद्धी जीवी लोगों ने एक बैठक की जिसमें निडन लिया गया कि अब की बार प्रजापती समाज से लोग परीय रास्ते वादी पार्टी से रजनेश प्रजापती को सतर्प्रोजवास से चुनाव लड़ाया जाएगा वहीं सैघंड़ों की संख्या में प्रजापती समाज के लोगों प्रजापती समाज का नाम रोशन करें जिससे प्रजापती समाज जागरू हो सके क्योंकि इस देश में प्रजापती समाज की कोई भी पार्टी का नेता सुनने वाला नहीं है जब जब विधान सभा या लोकसभा का चुनाव आता है तो अपनी अपनी जाती के नाम पर की जिक्र ही नहीं चलाते अज हम रजनेश प्रजापती को लोकृनिया रास्टवादी से सदर विधायक बनाकर प्रजापती समाज का नाम रोशन करेंगे मनिह राम प्रजापती, महेज पाल माज़ प्रजापती, राकेश प्रजापती, ज्यान सिंग प्रजापती, मलिखान प्रजापती, प्रेम पाल प्रजापती, विनोट टेलर प्रजापती, बेदराम प्रजापती, अशोग प्रजापती, महेज प्रजापती, गुलाग सिंग प्रजापती, सत्यभान प्रजापती, नाहर सींग प्रजापती, लक्षमी नरायन प्रजापती, सौन पाल प्रजापती, हर पाल सींग प्रजापती, मेक सींग प्रजापती आधी लोग उबत्तित रहें। रोजवासे जिला समवाद दाता सौराज सिंगी रिपोर्ट स्केच नूज. चुनाव में एंपेले का चुनाव लगने के लिए तयार किया गया है और यह निल्ला लिया गया है कि सभी प्रजापती बंदू उनका पूर्ट तनौमान धन से उनका पूर्ट सहयोग करेंगे और हमारा प्रत्यासी 100 परसंट जीत के आपके बीच में उपस्तित होगा जेव प्रजापती महिस्पाल माजा जी के निवास पर तमाम फ्रोयाबाद के प्रुवद्द लोगों के बीच में एक निड़े डिया गया कि लोग प्रिये राष्टवादी पाटी के फ्रोयाबाद विधान सवासे रजनेश्वाई प्रियापती प्रत्यासी होंगे और हम सब का तनमंधन से यह सईयोग रहेगा कि फ्रोयाबाद विधान सवास पर आपकी रजनेश्वाई काविज होंगे यह हमारे बीच में अग्ली बार यानि 2022 में हो लोकसवा फ्रोयाबाद से एमले के रूप में चुने जाएगे यह हमारी प्रियास रहेगा भाई रजनेश्वाद चुने दात्य प्रियाबाद प्रियापति तर्शित वापके रिचाप्ति रजनेश्वाद चीकुण प्रियापति बिच्ट फिच्ट धिया विद्ध यह प्रोयाद का फ्रिचाश्वान अप्रियासी बनाया है आप सब लोगों से अपरील है कि इनको बारी बहूंझ से बोट दे कर अपना आमूल वोट देकर सफ़ल बनाये और सब प्रिभुंद्रों के सामने सबस्थ लें यह अब किसी दूसरे दलों को बोट नन्दूंगा मैं अपने समाज को अपनी पार्टी को ही भून दे करके अपना और अपने समाज का सम्मान आगे बढ़ाऊंगा जिससे समाज के और पार्टी की छतियों मैं हमेशा पार्टी के और समाज के उत्वान की बात हमेशा करता रहूँगा मैं ऐसा कोई कदम नहीं उखाँगा तो समाज और पार्टी के विप्रीत में हो